Hello, welcome my YouTube channel दोस्तों। तो आज हम अपने वीडियो में फिर एक बार प्रिया और रोहन के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, रोहन का वीडियो मैंने देखा था। रोहन बोल रहा था कि एक लड़की के लिए, शादीशुदा लड़की के लिए पति के अलावा कोई मायने नहीं रखता। और उसको मतलब वो बोलता है कि झगड़े का कारण दो तरफ से होता है, ताली दो हाथ से बजती है। तो मैं बता दूं कि ताली दो हाथ से बजती है, सबको पता है, लेकिन जो तुमने गलती की है वो प्रिया ने नहीं की है। और प्रिया का केवल इतनी गलती है कि वो केवल उसकी माँ से और उसके भाई से बात करती है। आप खुद वीडियो में बता रहे हैं कि वो अपनी माँ से और भाई से बात करती है, तो ठीक है, तो माँ से और भाई से बात क्यों नहीं करेगी वो? और आप बोल रहे हो कि पति के अलावा, तो मेरा ये कहना है कि पति, चलो ठीक है, पति मायने रखता है ज़्यादा, ठीक है, वो भी सही बात है, लेकिन पति पति जैसे भी तो होना चाहिए ना। तुमने खुद ने सोचो ना क्या किया है और उसको परिभाषा समझा रहे हो कौन क्या मायने रखता है। मायने रखता है, मानते हैं, सब मानते हैं कि पति का घर ही ये होता है, पर तुम तो बोल रहे हो go my life go my house, ये क्या होता है? ये पति के लक्षण है। और बोलते हो कि पति से ज़्यादा कोई मायने नहीं रखता, तो क्यों नहीं रखता? उसके कारण, उसके पीछे कारण भी तो तुम ही हो ना। बस पूछा नहीं, मतलब कुछ भी खुद ही सब गलतियां भी करना और इल्ज़ाम भी किसी और पे डालना, मतलब तूने ऐसा किया और खुद ही कर रहे हो ऐसा। बताओ, तुमको शर्म आनी चाहिए। एक लड़की के लिए मायने तो पति रखता है, लेकिन उसके माँ बाप, उसकी भी दुनिया रहती है। ऐसा नहीं कि पति में ही सब कुछ रहता है। खा एक कठपुतली नहीं है कि तुम नचाते रहोगे और नाचती रहेगी, उसकी भी एक ये रहती है। मतलब मैं उसी की बात नहीं कर रही हूँ, सब की बात कर रही हूँ कि उसकी भी एक लाइफ होती है। प्रिया को डरने की इससे कोई ज़रूरत भी नहीं है और इसके लिए रोने की भी ज़रूरत नहीं है। क्या मतलब इसके ऊपर अपने आंसू बर्बाद करने से, जो इंसान को कुछ पता ही नहीं है, बस उसको लगा कि मैं ही सब कुछ हूँ, जो भी हो बस मेरे लिए हो, बाकी दुनिया में कोई नहीं है, ऐसे थोड़ी होता है। उसकी गलती केवल इतनी बता रहे हो तुम कि वो अपने भाई से और माँ के से बात करती है, तो उसी के पास रहो, ठीक है ना, ये बोल रहे हो ना, उसी के पास रहो, तो तुम क्यों लाए उसे, उसी के पास रहने देते ना। अब जाके मतलब उसको भगा रहे हो, तो तुम्हारे साथ शादी हुई है ना उसकी, तो रखना चाहिए ना। वो तुम तुम्हारे मम्मी से और भाई से बात नहीं करते क्या? सभी करते हैं ना, तुम भी करते होंगे, तो फिर वो उसने क्या गलत किया? करेगा, माँ बाप से नहीं बात करेगी तो कहाँ जाएगी वो, किससे बात करेगी?
मतलब तुम्हारा तुमको आई ना। भगवान ने इतनी अच्छी फैमिली दी है तो रिस्पेक्ट करना चाहिए। जो भी मिलता है किस्मत से मिलता है और तुमको मिला है तो उसका आदर सम्मान करो, न कि ऐसे करो। तो प्रिया तो बेचारी क्या करती है ना, भगवान जी से पूजा करती है और रोती रहती है। तो मेरा प्रिया के लिए ये मैसेज है कि क्यों अपने आँसू बर्बाद करती हो उसके ऊपर। तुम खुश रहो, तुम्हारा बेटा है, तुम खुश रहो। उसके पीछे तुम गई भी ना तो आज ये हो रहा है ना, कल भी वही करने वाला है वो, तुमको झुका के रखेगा। पति ही मायने रखता है, उसकी सोच कितनी ये है बताओ। हाँ मायने रखता है, लेकिन पति ने भी वैसे ही रहना चाहिए, उसकी खुशियों को भी देखना चाहिए। पति मायने तो रखता है, सब मानते हैं और सब रह भी रहे हैं, अच्छे भी रहते हैं, तुम्हारे जैसे नहीं करते कि एक कोई पसंद आ गई तो पता नहीं क्या है पर उसको निकाल दिया। कैसे मैंने देखा वीडियो में आपको उसको कैसे धक्के निकाल दे दे के निकाल रहे हो बच्चे को भी। तुम बच्चे की कसम है न माँ की कसम है न तो कैसी गिरी हुई औरत है, तेरे को बच्चे की कसम दी है उसके बाद भी तू है तो वापस आ रही है न ऐसा ऐसा सुना रहे हो। तो पत्नी के लिए पति का घर ही सब कुछ होता है, इसीलिए वो बार बार जा रही थी ना तो तुम तो और तुम्हारे घर जाने की तो दूर की बात है। अगर वो ऐसी रहती ना कि चलो इसने मेरे को कभी ऐसा बोल दिया तो मैं शक्ल नहीं देखूँ, पर आज भी वो रोती रहती है कि बोलती है कि मेरा घर बर्बाद हो गया है, बच्चे को पे भी नहीं तरस आई है, वो बच्चे का भविष्य तो कम से कम देखो, बच्चे का तो भविष्य देखो। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर अगले वीडियो में हम मिलते हैं जल्द ही किसी और जानकारी के साथ। तो अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। और प्रिया को मेरे तरफ से ये मैसेज है कि तुम अपने आंसू उसके ऊपर बर्बाद मत करो, वो कुछ समझने वाला नहीं है और ऐसे आंसू ज़्यादा भी बर्बाद करोगे तुम्हारी हालत ख़राब होगी, उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। तो तुम्हें अपने ऊपर और अपने बच्चे के ऊपर ध्यान देना चाहिए, ना कि ये उसके ऊपर, क्योंकि जो इंसान एक ठोकर से ही सुधर जाता है और वो सुधरने वालों में से नहीं दिख रहा है। ऐसा अपना और अपने बच्चे का ख्याल रखिए और आगे जो भी होता है भगवान सब ठीक करेंगे। तो आप ऐसे बार बार रो के और मत करिए, ताकि उससे भी तुमको ही नुकसान होगा, उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। और क्या कहें, और ठीक है, ठीक रहे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बस मेरा यही कहना।